छत्तीसगढ़ में साल के अंत में आम चुनाव होना है। ऐसे में congress हो या फिर bjp आदिवासी वर्ग को साधने में लगी हुई है, लेकिन छत्तीसगढ़ सर्व आदिवासी समाज दोनों ही प्रमुख दलों का जातिगत समीकरण बिगाड़ सकता है। दरअसल छत्तीसगढ़ सर्व आदिवासी समाज दो हज़ार तीन के विधानसभा चुनाव में समाज की ओर से उम्मीदवार उतारने का निर्णय लिया है, जहां पूर्व केंद्रीय मंत्री व छत्तीसगढ़ सर्व आदिवासी समाज के अध्यक्ष अरविंद नेताम ने प्रेस वार्ता कर विपक्षी दल भाजपा सहित congress सरकार पर आदिवासियों के अधिकारों का हनन करने का गंभीर आरोप लगाया। अरविंदम नेताम ने कहा कि छत्तीसगढ़ निर्माण के बाद से जो अधिकार आदिवासियों को मिलने थे वे सभी अधिकार ना तो भाजपा सरकार में और ना ही congress सरकार में आदिवासियों को मिला है। नेताम ने कहा कि बस्तर और सरगुजा संभाग में पेशा कानून का पालन नहीं हो रहा है। ऐसे में आदिवासियों के लिए बने कानून के संवैधानिक अधिकार का लगातार हनन हो रहा है। वहीं भानु प्रतापपुर से विधायक रहे मनोज मंडावी के निधन के बाद उपचुनाव का उदाहरण देते हुए अरविंदम नेताम ने कहा कि आदिवासी समाज में सरकार के प्रति आक्रोश का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि भानु प्रतापपुर उपचुनाव में आदिवासी वर्ग के निर्दलीय विधायक को सोलह प्रतिशत वोट मिला था। जहां भानु प्रतापपुर उपचुनाव से प्रभावित होकर छत्तीसगढ़ सर्व आदिवासी समाज ने आने वाले विधानसभा चुनाव में समाज से उम्मीदवार उतारने का फैसला लिया है। गौरतलब है कि प्रदेश की तीस आरक्षित सीटों पर आदिवासी समाज से उम्मीदवार congress और भाजपा के प्रत्याशियों के विरुद्ध चुनावी मैदान में आमने सामने रहेंगे।
आप बदमाश गिरफ्तार हुआ है सर, क्या पूरा घटनाक्रम था और कहाँ से पकड़ा?
हम्म। अ, बीते दिनों थाना चंदननगर क्षेत्र में अ, धार रोड स्थित जो प्रेरणा सदन है वहाँ पर एक आठ से दस अज्ञात बदमाशों द्वारा अ, घर में घुसकर वहाँ पर घुसकर चोरी करने की कोशिश करी गई थी, जिस पर से काफ़ी गंभीरता से इसको लेकर वरिष्ठ अधिकारियों द्वारा इसमें तफ्तीश करने के निर्देश दिए गए थे। इस पर से आसपास जितने भी सी सी टी वी कैमरेज हैं और जो अन्य जानकारियाँ एकत्रित की जा रही थी, इसके लिए लगभग तीन टीमें गठित करने के बाद में सी सी टी वी फुटेजेस आसपास के जो रास्ते में टोल्स हैं, जो यहाँ से लेके आगे जाने वाले टोल्स हैं, उनको देखा गया और कई तरीके के टेक्निकल डेटा को एनालिसिस करने के बाद में यह ज्ञात हुआ था कि ये जो आरोपी थे ये एक बोलेरो वाहन से आए थे। उस बोलेरो वाहन को साइट किया गया और उसके बाद में उसकी जानकारी निकाली गई। जानकारी प्राप्त होने के बाद में वो बोलेरो वाहन के बारे में पता चला कि वो गुजरात में रजिस्टर्ड वाहन है, जिसकी तफ्तीश के लिए यहाँ से टीमें रवाना करी गई थी और टीमों को सफलता प्राप्त हुई है। इसमें बोलेरो वाहन के साथ में घटना करने वाला एक आरोपी जो हमको गुजरात में दाहोद गांव में मिला, उसको गिरफ्तार करके लेके आए हैं और वाहन भी उससे जब्त किया गया है। लगातार इससे अन्य घटनाओं के बारे में पूछताछ की जा रही है और इसके अन्य साथीगणों के बारे में पूछताछ की जा रही है। जल्दी उनकी भी गिरफ्तारी की जाएगी।
तो कुछ बतलाया किस मकसद से यहाँ पहुंचे थे, क्या कोई बड़ी घटना को अंजाम देना था इनको?
जी, इनके द्वारा तो अभी तक यही बताया जा रहा है कि चोरी करना वहाँ पर ये आम बात है, वहाँ दाहोद बेस में इस प्रकार की अन्य कई गैंग हैं जो इस प्रकार की घटना करती हैं। ये एक प्रकार से अंतर्राज्यीय गैंग है जिन्होंने एम पी में, गुजरात में, महाराष्ट्र में, इनफैक्ट यू पी में भी कई जगह घटनाएं करी हैं और इनका मोडस ऑपरेंडी इसी प्रकार का है। ये किसी भी प्रकार के कपड़े नहीं पहनते हैं और मुंह को छुपा लिया जाता है जिस प्रकार से इनकी आइडेंटिफिकेशन ना हो सके। इस प्रकार की वहाँ पे कई गैंग सक्रिय हैं जो वहाँ की स्थानीय पुलिस से पता चला कि ये कई प्रकार की कई जगह से पुलिस आती है इनको दबिश देने के लिए और उनको पकड़ के लेके जाती है।
कहाँ से संचालित हो रहा था पूरा एक गिरोह?
अभी तक की जानकारी के अनुसार ये दाहोद में खजूरी खिलिया गांव है, वहाँ से वहाँ के रहने वाले हैं ये और वहाँ के ही ज़्यादातर सदस्य हैं इस गैंग के।
सर मोटर में क्या मतलब क्या तरीका होता है इनका अन्य राज्यों में जाना, कैसे आते हैं कैसे जाते हैं, क्या इनका एक कुछ हिस्सेदारी होती है?
इनके तरीकों में एक चीज़ ये सामने आई है कि ये जहाँ भी घटना कर रहे हैं वहाँ पर एक बार पहले जाके रेकी ज़रूर करते हैं। इस घटना में भी जानकारी सामने आई है कि घटना के चार पाँच दिन पहले ये पूरी गैंग एक एक बार पहले आई थी। सेम घटना स्थल पर बाकायदा उन्होंने रेकी करी है, जानकारी इकट्ठी करी है, कहाँ से जाना है, कहाँ से भागना है, कहाँ कहाँ पे अटैक करना है, इसके बारे में उन लोगों ने तहकीकात करी थी। उसके बाद बारह तारीख को आकर यहाँ पर ये घटना को अंजाम दिया है। इसी कारण से इनके आने जाने के रास्ते काफ़ी छुपे हुए थे, जैसे खेत में से घुस के वहाँ पर घुसना और भागने के लिए भी आ, एक रास्ता इनका तय था, गाड़ी अलग रखी खड़ी करी गई मुंह छुपा के। तो पूरा सुनियोजित तरीके से रेकी करने के बाद में इन्होंने घटना को अंजाम दिया है।
सर कौन इसका गिरोह और क्या इन इनकी हिस्सेदारी होती थी, क्या इनको कुछ मिलता था मुनाफा घटना के बाद, ऐसा कुछ?
अभी घटना के संबंध में और अन्य घटनाओं के संबंध में लगातार पूछताछ जारी है और इसमें जानकारी एकत्रित करी जा रही है। तो बाकी जब और सदस्य मिलेंगे तो उनसे और प्रकार से पूछताछ करके बाकी चीज़ों का खुलासा किया जाएगा।
उम्र का कुछ आया, कितने साल साल के उम्र के इसमें जुड़े हुए हैं?
लगभग तीस साल की उम्र है जो अभी आरोपी गिरफ्तार किया है और इसके अन्य साथियों की उम्र भी पच्चीस से तीस साल के बीच में ही बताई गई है।
तो
indaur में पूर्व में भी चड्डी बनियान गैंग का द्वारा केस किए गए थे, क्या उनसे कोई लिंक है इनका या ये नहीं कुछ भी नहीं है?
अभी तक की जांच में ऐसा कोई लिंक सामने नहीं आया है, लेकिन पूछताछ जारी है, जो भी चीज़ें सामने आएगी बताया जाएगा।
सर इस गिरोह के द्वारा कोई बड़ी घटना को अंजाम दिया हो हाल फिलहाल में?
अगेन ये।